शायद आने वाले समय में जिस तक्नीक की आवशकता होगी उसको जोड देते हुए सरकार लगातार पहले से ही यह सुनिशित करना चाहती है कि आने वाले समय में किसी तरह की चुनोती जो है वो हमारे सामने ना आए बिलकुल सही बात आपने अच्छली सामने लाये हैं देखिए नरंदर मुदी सरकार का जो विजिन है सबसर पहला चीज होता है कोई लीडर का एक दृद्रिस्टी होना निहाती आवशक है यह नरंदर मुदी साहब पहला ऐसा एक लीडर है वो 25 साल आगे के बारे में सोच किय कर रहे हैं इक एको सिस्टम पैदा कर रहे हैं चाया आप आत्मने भारत की करिए अजुकेशन की बात करिए चाया आप इंप्लॉइम्मेंट ऑपर्चुनिटी की बात करिए प्राइमेरी सेकेंट्री टर्शिरी मार्केट को कैसे डेवलप करा रहे हैं एक्स्पोर्ट cave चला गिया है meditating इन तक officially formally अभी तक लिखित में नहीं आ रहा है लेकिन सब अंदाज लगाएंगे भारत एक ऐसा देश है anti-piracy, piracy की खिलाब push action लिया है कहां Red Sea में, कोई देश है अभी तक आप उदानम दे सकते हैं, भारत ऐसा, चाइना का हो, पाकिस्तानी हो, और देशों का लोग फसे हुए हो, जहां जो में, उनको rescue करके, उनको handover किया गया है, इसी तरह मलाकर के आगे अगे अगर दिखेंगे, भारत एक ऐसा देश है, हमारे जहां जाके, फिलिम्पिन्स, वेतनाब, वहां पर पोर्टर को कर रहे हैं, तो इसकी इल का कहवत था, कि अपना माथा जुका के एकोनोमिक डेवलप्मेंट के लिए चुक चाप काम करते रहे हैं, शोड गुलावा मत करिये, अब जी जिन पिक तब आने के बाद वो, उनका जो पहलू है, फिलोसाफिक पुरा बदर डाला है, एग्रेसिव प्रोजेक्शन ओपार, ऐसा ना करके, जब तक दस पंद्रा ट्रिलियन डॉलर नहीं बनता है भारत का, हमारा जो जी डिपी की बात कर रहा हूं, डेट और ग्रोथ का डबल डिजिट नहीं होता है, अनेम्प्लम को जब तक हम हल नहीं कर पाएंगे, एजुकेशन स्टैंडर्ड, दो कम से कम युनि कर सकता है